कहाँ जाते? कोई हमारा देखने वाला नहीं है, नहीं खिलाने वाला है, न पिलाना। छोटे छोटे बच्चे लेके हम कहाँ जाएंगे बताइए सर? आप ही हमको न्याय न्याय दिलाइए ना, आप ही दिलाइए। हम कहाँ जाएंगे इतना धूप में, बारिश में कहाँ जाएंगे हम यहाँ बच्चे को लेके अपने छोटे छोटे? नहीं कल से खाए, नहीं पानी पिए, नहीं कुछ, नहीं कुछ, कुछ मिला नहीं हम लोग को।
जय हिंद दोस्तों, इस वक्त मैं हूँ मसाचापाड़ा में। ऐसा बताया जाता है कि डेढ़ सौ से दो सौ घर थे जिसको तोड़ दिया गया है और ये जगह जो है आरक्षित जगह बताया जा रहा है। अगर मैं दिखाऊं तो कल रात से जो लोग रह रहे हैं यहाँ पे, जो स्थानीय निवासी हैं, वो इस तरह से प्लास्टिक का देख सकते हैं आपकी टेंट बना करके इसी जगह पे मलबे के बीच रह रहे हैं। आप देख सकते हैं कि ये अगर मैं इधर भी दिखाऊं तो ये मलबे के बीच रह रहे हैं। तोड़क कार्रवाई हुई है, उसके बाद मलबे के बीच रह रहे हैं। तो सवाल मैंने अभी यही किया था कि आखिर अगर इतने सालों से ये सब कुछ बन गया, बना, अगर उसी वक्त रोक दिया जाता तो आज ये लोग मलबे के बीच प्लास्टिक लगा करके रहने को मजबूर नहीं होते। आपका क्या नाम है, क्या कहेंगे आप?
सर मेरा नाम रेखा गुप्ता है। यहाँ पे कोई नोटिस वेटिस नहीं मिला हम लोग को। इमरजेंसी में बोले कि बाहर निकलो, हम रूम तोड़ेंगे। सामान भी नहीं निकालने दिया हम लोग का, वैसे ही रूम तोड़ दिए। कोई आया भी नहीं देखने कि जी रहे हो, खा रहे हो, मर रहे हो, क्या कर रहे हो, कोई कुछ भी करने नहीं आया है। अभी हम लोग कहाँ जाए, कहाँ रहे बारिश का टाइम में? चलो भगवान अच्छा है, नसीब अच्छा है कि बारिश नहीं हुआ, कि हमारे बच्चे नहीं भीगे, नहीं तो बारिश होती है तो भीग जाते तो हम कहाँ जाते सर? एकदम से पानी पानी हो जाते हैं ना, हम कहाँ जाते? कोई हमारा देखने वाला नहीं है, नहीं खिलाने वाला है, न पिलाना। छोटे छोटे बच्चे लेके हम कहाँ जाएंगे बताइए सर? आप ही हमको न्याय न्याय दिलाइए ना, आप ही दिलाइए। हम कहाँ जाएंगे इतना धूप में, बारिश में कहाँ जाएंगे हम यहाँ बच्चे को लेके अपने छोटे छोटे? नहीं कल से खाए, नहीं पानी पिए, नहीं कुछ, नहीं कुछ, कुछ मिला नहीं हम लोग को। क्या करें अब आप ही बताइए हमको।
ये आंसू बड़े कीमती हैं दोस्तों, इनकी आंखों में आंसू आ रहा है। और एक गरीब का घर जब उजड़ जाता है तो वो क्या करेगा, आज ये क्या करेंगी, कहाँ जाएंगी, ये बिल्कुल बड़ा सवाल है। लेकिन आ, आ, कहीं ना कहीं ये अवैध भी है, लेकिन इसकी जिम्मेदार एटलीस्ट ये नहीं है। कल रात से आप लोग यहाँ ही रह रही हैं?
हाँ सर, हम हम लोग यहाँ से यहीं है कल रात से, दोपहर में टूटा।
लेकिन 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 ये तो टूट गया है, आपको हटाया जाएगा यहाँ से, तो क्या करेंगी आप?
सर कहाँ जाएंगे हम, गरीब कहाँ जाएंगे? अपना एक ही यही ठिकाना है, कहाँ जाएंगे हम, और कहीं तो है नहीं।
तो दोस्तों बड़ा ही दुखद है ये कि इस सारे चीज़ों में एक ही सवाल खड़ा होता है कि इतनी बड़ी बस्ती बन कैसे गई, इतनी बड़ी बस्ती जब बन रही थी तो उस पे किसी की नज़र क्यों नहीं पड़ी, उस वक्त उसे क्यों नहीं रोका गया, जो आज ये परिवार लोग रोड पे है और इसी जगह पे टेंट लगा के रह रहे हैं। आज न कल इनको हटना ही पड़ेगा, लेकिन इसके बाद ये लोग कहाँ जाएंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। और हम, हम अपील करेंगे कि अगर जब इस तरह का कोई झोपड़ा बनता है या इस तरह का ये आ, होता है तो या तो उसी वक्त अवैध निर्माण को रोक दिया जाए ताकि गरीब जो लोग हैं वो फंसे नहीं। गरीब लोग फंस करके अपनी ज़िंदगी यानी 10-20 साल गुजारने के बाद, 30 साल गुजारने के बाद ये नौबत ना आए कि वो रोड पे आ जाए। तो बड़े ही दुख के साथ इस जगह की मैं रिपोर्टिंग कर रहा हूँ। Thank you so much.